Sir chemistry Padhne ka mann nahi karta, chemistry difficult लगता है, क्या करें, है ना। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस jee एस्पिरेंट्स, कई बार नीट एस्पिरेंट्स भी हमसे रेगुलरली लेक्चर्स में पूछते हैं। एंड आपको एक जवाब ज़रूर सुनने को मिलता होगा कि chemistry काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, chemistry में कम मेहनत में अच्छे नंबर आ जाते हैं, जो कि आपको भी पता है प्रैक्टिकली सही बात है, क्योंकि chemistry के क्वेश्चंस छोटे होते हैं, मेमोरी बेस्ड भी होते हैं, काफ़ी क्वेश्चंस, काफ़ी क्वेश्चन डेफिनेटली कंसेप्ट बेस्ड होते हैं, लेकिन उसका तरीका थोड़ा अलग है बच्चों, है ना। तो अगर मुद्दे की बात मैं बोलूँ तो chemistry को पढ़ने का थोड़ा तरीका आपका अलग होता है as compare to physics and mathematics. Chemistry को हो सकता है आपको समझने में एक अलग तरह की पढ़ाई करनी पड़े, लेकिन ये बात ज़रूर गारंटी मैं बोल सकता हूँ कि जितना एफर्ट हम फिजिक्स में या मैथ्स में देते हैं, उससे कई कम एफर्ट में हम chemistry में अच्छे नंबर ले आ देते हैं। इनफैक्ट chemistry को एक लेस इनपुट मोर आउटपुट वाला सब्जेक्ट बोला, बोला जाता है, उसका इनपुट आउटपुट रेशियो काफ़ी अच्छा होता है। और एक तो ये कारण है, इस वजह से आपको chemistry को इग्नोर नहीं करना है। बट दूसरी बात है ना, थोड़ी अलग है कि अगर आप किसी चीज़ को डिफ़िकल्टी की तरह देखते हैं और अगर आप उससे पीछे हट जाते हैं या आप उसे फेस करते हैं, तो आप क्या अपने आप को जवाब देंगे फ्यूचर में। जैसे कि एक माउंटेनियर, एक पर्वतारोही जब एक हार्ड क्लाइंब करता है, मतलब एक इस तरह की क्लाइंब करता है जो कि थोड़ी डिफिकल्ट है, चैलेंजिंग है, बट अल्टीमेटली अगर वो उसे कॉन्कर कर लेता है, तो जो एक फीलिंग आती है मन में, जो एक व्यू आता है, क्योंकि with the hardest of the climbs you get to see the best of the views, और वैसी फीलिंग अगर आपको अचीव करनी है अपने फ्यूचर में, बच्चों chemistry तो एक चीज़ है लाइफ में, ऐसी बहुत सारी चीज़ें लाइफ में आती हैं जिन्हें अगर आप फेस करेंगे, चैलेंज होंगे डेफिनेटली, बट चैलेंज होंगे तभी तो हम एक बेटर इंसान बनेंगे। जब चैलेंज को फेस करेंगे, डिफिकल्टीज को फेस करेंगे और उन्हें लगातार फेस करने के बाद एक पॉइंट पे कॉन्कर करेंगे, तो वो एक फीलिंग बहुत अलग होने वाली है। ऐसा ही एक फीलिंग आप भी chemistry में फेस करें। इनफैक्ट मैंने भी पर्सनली फील किया है, जब jee का, अ, फर्स्ट एक फेज हो जाता है, उसमें मेरी ऑल इंडिया रैंक 598 आती है। फिर मैंने कुछ तिकड़म बिठाई कि chemistry में किन किन चीज़ों को ज़रूरी माना जाता है, स्पेशली ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में आपको एनसीईआरटी पे बेहद ध्यान देना होता है, कई बार पढ़ना होता है। वैसे ही मैंने कुछ किया अपने लास्ट 40 डेज ऑफ jee preparation में, मैंने आप लोगों को कई बार बताया कि उसमें मेरी रैंक 450 यानी कि 161 तक आ गई, 450 से इंक्रीज हो गई। तो आपको भी हर एक सब्जेक्ट को, in fact not just chemistry, यहाँ पे सिर्फ chemistry की बात नहीं हो रही है, हर सब्जेक्ट हर टॉपिक जहाँ पे डिफिकल्टी फेस होती है, या तो आप उसे फेस करेंगे और हार भी जाएँगे तो चलो कोई गम नहीं कि हमने फेस तो किया, बट अगर हार पहले ही मान लेंगे तो मज़ा नहीं आएगा लाइफ में। अच्छी फीलिंग उस पॉइंट पे आएगी बच्चों जब आप उसे फेस करेंगे, एक अमेजिंग जगह पे, ऐसी जगह पे पहुंचेंगे जहाँ पे you will be proud of yourself that yes I faced it, I came out of it as a winner, as a conqueror.
इसी तरह की फीलिंग्स के लिए आप इस चैनल पर रेगुलर रहें, सब्सक्राइब रहें। और अगर आपने इस तरह की फीलिंग अभी तक अपने अंदर अचीव नहीं की है, कॉन्फिडेंस का एक सेंस नहीं आया है, तो एक और ज़रिया है बच्चों अपना अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन का एक एडमिशन टेस्ट होने वाला है, जिसमें आपको बहुत सारी स्कॉलरशिप मिलने वाली है। UNSAT Unacademy national scholarship test, यानी कि ये ऑल इंडिया लेवल पे सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट है। जस्ट रिमाइंडर, आज उसकी लास्ट डेट है। मेक श्योर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया तो एनरोल ज़रूर कर लें। इसका फॉर्मेट होगा ऑफलाइन, आपको सेंटर पे जाके देना है, कंप्यूटर पे देना है, बट सेंटर पे जाके देना है। आपकी सिटी आस, आपके आसपास की सिटी में एक बार चेक कर लेना ये हो रहा है कि नहीं, और अगर हो रहा है तो डेफिनेटली आपको ये लिखना है test, because this is the biggest scholarship test of the day. And आपको इसमें ऑब्वियसली 90% स्कॉलरशिप्स के साथ साथ बहुत सारे प्राइजेस जीतने का भी मौका मिलेगा। ठीक है, एक छोटी सी एडमिशन फ़ी है, एनरोलमेंट की एक छोटी सी फ़ी है रुपीज़ टू हंड्रेड, तो मैक्सिमम डिस्काउंट भी ले लेना आप लोग UDAAN कोड से। और I want you all to be in that test so that you can also get to know आपका क्या लेवल है। अगर आप 23, 24 एस्पिरेंट है, स्पेशली आपको ये टेस्ट देना चाहिए ताकि आप अपने पीयर से ऑलरेडी किस लेवल पे है ये भी आपको जानने को मिले, और साथ ही साथ अगर आपका लेवल सच में अच्छा है तो आपको अमेजिंग स्कॉलरशिप भी मिलेगी बच्चों। ठीक है, with all these good thoughts I hope you will do well in your JEE और NEET exams. I want you to be regular on our channel for more such gyan. See you then, take care, keep practicing.